वेलो फ्रेंट्स, वेलकम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंट्स, आज से हम दो डिस्कुस करने वाले हैं RGPV के 2nd semester Mathematics 2 के बारे में जिसका सबसे 1st module है जिसमें हमें पढ़ना है Ordinary Differential Equation 1 और 2nd module में हमें पढ़ना है Ordinary Differential Equation Module 2 यानि total module इसमें 5 है और इन सारे टॉपिक के अंदर 1st module के अंदर यानि 1st जो टॉपिक है वो है आपका Differential Equation for 1st order and 1st degree उसमें हमें Levenids, Linear and Exact and Bernoulli's theorem के बारे में पढ़ना है तो ये theorem आपको पढ़ना है तो ये कहीं न कहीं B.T.E.C. में कोई भी Engineering College हो तो कोई भी Universities हो तो कहीं न किसी या किसी semester में हमें पढ़ना है ऐसा नहीं कि ये basically RGP के लिए design RGP के लिए design है लेकिन इसके साथ साथ अगर कोई भी student करना चाहता है इन सारे चीजों को clear करना चाहता है तो आसानी से clear कर सकता है तो चैनल वीडियो सुरू करने से पहले आप लोगों से request है कि इस वीडियो को जाता जाता आप share कीजिए ताकि आपके student आपके friend circle में लोग इसे सही तरीके से जान सके और सही तरीके से सारे concept को समझने की कोसिस करें और मैं बारी बारी से इसके हर एक chapter by chapter सारी चीजे आपके सामने प्रेजेंट करने की कोसिस करूंगा और इसका मैं प्रेजिस्ट बनाऊंगा mathematics 2 के नाम से और mathematics 2 के नाम से एक playlist अलग रहेगा उसके अब्क सब्सक्राइब हैं तो जाता जाता स्वेर कीजिए कहले अपना personal को बता इसका फायदा उचा सके सौटजा कर देख सकते हैं की और और ऐझमेरी डिफरेण्सील कोवेसिटेंट है ईब रीफेंस्ट कोई रिए रीफरेंस्ट तो भाय को लिए पिशिड़ इंडिपेंडेंड़ के रूपमें यह उता है जी इंग सकते हैं आपका जो जोकि ऑडिने का सब्सक्राइब और second इसमें है आपका order and degree of ordinary differential equation differential equation को हम लोग इतना लिख सकते हैं क्योंगी जादा लिखने की दरुवत नहीं है बस आपको समझ में आना चाहिए to the point सारी चीज़ है तो उसमें एक statement यह है कि the order of a differential equation is the order of highest derivative appearing in it the degree of differential equation is power of highest derivative यानि degree क्या है highest derivative का power है और उसके साथ साथ while the highest derivative free from radical and fraction यानि radical और fraction से यह मुक्त होना चाहिए यानि free होना चाहिए example के दो देख सकते हैं कि अगर डिया हुआ है तो इसका आप देख सकते है order क्या यानि यह फॉस्ट रवर ड्याबटीब है और यहां पर कुछ नहीं तो क्या है और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर क्या होगा और यहां का पावर कितना है तो यहां आपका डिग्री भी वह नहीं होगा यहां तक आयो क्लियर वाओ एक पॉइंट यहां पर आपको दिख रहा होगा कि एनफ और ऑफ डिफ्रेंटियल इक्वेशन होगा उसे हम किस तरह से डिनोट करेंगे उसे हम दिनोट करेंगे एफ एक्स कामा वाई कामा डिवाइब गवर दिखसा सुकारण बॉल्ष अंधर करेंगे पर नंगें करते ॐ यहे اखिट पर 01 यह है यह है यह सिंप्री आपको बताता है जो इसका सब्सक्राइब करते हैं और इसके तुरू है और यहाँ पर यह पर यह टर्म आएगा और यहाँ पर यह टर्माएगा और इसको हम बोग करेंगे integrating both side कर देंगे integration अगर जैसा ही हम लोग करते हैं तो यहाँ पे f2y is equal to f of 1x dx plus c आपका आजाएगा c ऐसे constant represented होता है यहाँ पे ओके यहाँ पे इसका general equation हो गया एक example के तोर पे हम लोग इसे समझना की कोशिश करते हैं example आप देख सकते हैं कहरा है solve the differential equation एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब करते हैं और यहाँ सब्सक्राइब करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहां पे क्या होगा डिवेट कर देख सब्सक्राइब देख सब्सक्राइब करते हैं विवेट करते हैं तो इंडिवाइड बढ़ जाता है यानि y का power minus 2 है तो minus 2 plus 1 कितना आगा minus 1 यानि minus 1 को हम 1 by y लिख सकते हैं is equal to यहाँ पर 1 by x plus 3 divided by 2 x का power 3 plus c पहला example था आप लोग ने देखा यह second example आप देख सकते हैं कहा रहा है कि solve the differential equation dy by dx minus x 10 y minus x is equal to 1 simple से हम लोग क्या करें कि mathematics का terminology यही होता है कि सबसे पहले जो equation दिया हुआ है उसे हम लोग लिखते हैं यानि कि when dy by dx minus x 10 y minus x is equal to 1 अगर हम लोग क्या करते हैं करते हैं यानि मानते हैं y minus x is equal to t इसे थोड़ा सा आपको खुछ से सोचना पड़ेगा और इससे हम लोग क्या करते हैं करते हैं किसके रिस्पेक में एक्स कर रिस्पेक में तो सबसे पहले आप जानते हैं दीवाइभ भी एक्स हो जाएगा इसको एक्स करने कि कोशिका हो जाएगा यहां पर 1 हो जाएगा 1 plus dt by dx minus x 10T is equal to 1 अगर इस 1 positive है इधर आएगा तो negative होगा तो यह obviously cancel हो जाएगा और अगर इस टर्म को हम लोग बात करें तो यहाँ पर dt by dx is equal to x 10T आजाएगा और यहां से अगर dt वाला टर्म एक तरफ और वाला टर्म में एक तरफ अगर हम लोग करने की कोसिस करें तो डिटी डिवाड़ेट बाइट इस इकल टू एक्स डिएकस हो जाएगा और अगर हम जानते हैं कि यहां आपका पारी एंसर आजाएगा आई आई होग आपको वह दोनों कुष्टन समझ माया होगा उसके बाद हम लोग डिसकस करते हैं इससे पहले हम लोग ने देखा कि वेरियेबल सेक्रेशन किस तरह से यूज किया जाता है किस तरह से अपलाई किया जाता है आप हुंनों देखने वाले हैं homogeneous function के बारे में homogeneous function से कहीं न कहीं आप 12 में भी recall हुए होंगे 12 में इंडिक्रेशन पार्ट में आपको पढ़ना है तो बस यहां पर कह रहा है कि function in which each term is of same degree is known as homogeneous function यानि जो जिसका degree क्या हो सेम हो आपका क्या कहलाता है homogeneous function कहलाता है और उसके बाद एक और statement कह कह रहा है कि a differential equation is of the type dy by dx is equal to f of 1 x,y divided by f of 2 x,y equation 1 अगर हम इसे late करते हैं is called a homogeneous function homogeneous differential equation of the order 1 and degree 1 यानि यह आपका क्या कहलाएगा homogeneous differential equation कहलाएगा कि इसका order 1 और order or degree 1 का इस term से लिखा रहाएगा तो यदि कहा रहा है कि if f of 1 x,y and f of 2 x,y be two different homogeneous function x and y तो हम क्या करेंगे find करने के लिए क्या करेंगे to find the general solution हम क्या करेंगे put करेंगे y is equal to bx और जहां से आपका b का value क्या होगा v is equal to f of x होगा जो function होगा और यहां से हम लोग क्या क्या करेंगे इसको differentiate करेंगे simply तो d by dx होजाएगा is equal to b plus x d by dx होजाएगा और यहां से हम last में क्या क्या करेंगे v is equal to y by x put करेंगे at last step में तो यह तो statement होगा homogeneous function का statement तो statement थोड़ा सा जानना ज़रूरी हो जाता है यह यह वह कहता है कि statement तो को लिखवाया नहीं direct question किस तरह से करना है तो यह आपका statement हो गया आए हम तो question के तुरू से समझने के process करते हैं question क्या रहा है कि solve the differential equation x divided by dx is equal to y plus under root x square plus y square simple sum क्या करेंगे जो दिया है वो तो हम लिखना ही है x divided x plus y under root x square plus y square इसको हम लोग क्या करेंगे simple separation लगाएंगे variable का x वाल टर्म यहां पर आपका डिवाइड में आथा कि एक्वेशन क्या हो गया हो गया और हम दो क्या करेंगे एक्वेशन को चेंज करना है तो इक्वेशन को अगर हम जैसे ही चेंज करेंगे तो यहां पर y के जाओ पर आपका bs हो जाएगा bx plus x under root 1 plus v square divided by x यहां से अगर हम x को कमन लेते हैं तो b plus under root 1 plus v square divided by x आजाएगा और यहां से x और x आपका cancel हो जाएगा तो यहां पर टर्म क्या बद देगा एक तरफ हो जाएगा एक तरफ करने के बाद करेंगे बहुत साइट करने के बाद आपका जो फॉनली आएगा वो लॉग दी प्लस अंडरूट 1 plus v square is equal to log c plus log c आएगा यहां तक आयोप क्लियर हुआ होगा आयोप आपको यह वीडियो पसंद आया वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक खीजिए और चैनल परे बाहना चनलों को सब्सक्राइब कीजिए फिर मुन तो यह अगले वीडियो नतदों के लिए थैंक्यू